गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Manish Shukla RBS classes the परीक्षा गुरु के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप भी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। <clears throat> हम इस चैनल पर रोज कुछ न कुछ नई चीज़ें लेकर आपके सामने प्रस्तुत होते हैं। उसी सीरीज में जो अभी हमारा टॉपिक चल रहा है दोस्तों, जैसा कि आप गौर कर सकते हो, हमारा जो टॉपिक चल रहा है INTRODUCTORY PART OF NUMBERS, एकदम अगर इस पे आप पूरी तरह से विस्तार से अगर एक्सप्लेन करना चाहो तो इस पर कम से कम चार से पांच लेक्चर दोस्तों आराम से आएगा। और मैंने इस पर जो उठाया है एकदम जीरो से उठाया है, बेसिक्स उठाया है। मैं हर क्लास में लगातार आपको इसलिए बोलता हूं दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होंगे, कुछ दोस्त ऐसे होंगे जिनका बेसिक क्लियर होता है और कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनका बेसिक क्लियर नहीं होता। तो मैंने आपसे लगातार एक ही बात को कहा है कि दोस्तों जब भी हम कोई टॉपिक उठाएंगे वो बेसिक टू एडवांस उठाएंगे। और इस टॉपिक पर भी मैंने लगभग पाँच से छह लेक्चर लिए हुए हैं। इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, चाहे टेट सुपर टेट में आ जाइए, चाहे एनडीए सीडीएस पेपर जाइए, चाहे आप एसएससी में जाइए, चाहे सीएचएसएल में जाइए, यूपीएसआई जाइए, किसी भी एग्जाम, इवन दोस्तों बताएं सीसैट वगैरह में भी आपको यहाँ से एक क्वेश्चन पूछता है। तो थोड़ा सा मैं रिकॉल करना चाहता हूं, जो मैंने फर्स्ट इसका लिया पार्ट ए मैंने करके ई एफ जी तक मैंने इसको क्लास लिया हुआ है। तो इसमें जो मैंने शुरुआत किया था उसमें मैंने रियल नंबर से शुरुआत किया कि रियल नंबर इमेजिनरी नंबर, यानी नंबर्स को दो भागों में बांटते हैं, रियल और इमेजिनरी में। थोड़ा सा रिकॉल करा दे रहा हूं। रियल नंबर को भी दोस्तों हमने दो भागों में बांटा था, याद है ना? रियल नंबर को भी दो भागों में बांटा था, क्या था? Rational number and irrational number, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या। उसके अलावा हमने क्या किया था, हमने डेसिमल की बात किया था दोस्तों। उसके अलावा हमने क्या बात किया था, डेसिमल की बात किया था, डेसिमल नंबर्स की बात किया था। और उसे हमने तीन भागों में बांटा था। एक था टर्मिनेटिंग डेसिमल, जो दशमलव बाद तुरंत शांत हो जाता है। टर्मिनेट मतलब क्या होता है, शांत हो जाना। दूसरा हमारा क्या था, NTR, non terminating and repeating, NTR, यानी दोस्तों से एक बट्टे तीन, zero point three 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 है ना। और इसी को हम क्या कहते हैं, पॉइंट थ्री पर बार लगाते हैं। और इसी को हम क्या बोलते हैं, रेकरिंग का टॉपिक बोलते हैं दोस्तों, जो हम आप लोगों को पढ़ा चुके हैं। और तीसरा पार्ट इसका क्या था, NTNR, non terminating and non repeating. और इसी को हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर दोस्तों। अब मैंने ये भी बताया था कि बाईस बटे सात, twenty two point seven, this is the rational number, but the value of pi is twenty two upon seven, यानी पाई का मान बाईस बटे सात, यह एक इरेशनल नंबर होता है। अमूमन दोस्तों ये क्वेश्चन जैसे होता है ना छोटे एग्जाम में हमेशा पूछता रहता है। क्लियर है? तो आज जो हम लेके चल रहे हैं, आज जो हम लेके चल रहे हैं दोस्तों, वो लेके इंटीजर के बारे में दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बता, इंटीजर को हमने दो भागों में बांटा हुआ था और दोनों भाग हमारा क्या था दोस्तों, एक था नेगेटिव इंटीजर, तो एक हमारा था नेगेटिव इंटीजर, एक हमारा था नेगेटिव इंटीजर और एक हम एक हमारा नॉन नेगेटिव इंटीजर, नॉन हमने जो नेगेटिव इंटीजर लिया था दोस्तों उस पर थोड़ा सा आप गौर करिएगा। जो नेगेटिव याद करिए, आप कहेंगे सर जी minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरह से ये कहाँ तक जाएगा, माइनस का बोलो आया ना, minus one, minus two, minus three up to minus infinite, ये हमारा क्या कहलाता था, नेगेटिव इंटीजर। और जो हमारा नॉन नेगेटिव इंटीजर थ्री फोर फाइव, इस तरह से हम कहाँ तक जाएंगे, कहाँ तक जाएंगे, प्लस इनफाइनाइट तक जाएंगे दोस्तों। क्लियर है? और मैंने यहाँ बताया था, गौर से देखिएगा, मैंने यहाँ ये भी बताया था, ये जो होता है इसी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इसी को हम बोलते हैं होल नंबर्स। इसी को क्या बोलते हैं, होल नंबर्स, यानी हिंदी में बोलते हैं पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या, बोलो हाँ या ना, इसी को क्या बोलते हैं, पूर्ण संख्या। इसका मतलब आपने यहां से एक पॉइंट क्या सीखा दोस्तों, कि इंटीजर को क्या मैं माइनस इनफाइनाइट से लेके प्लस इनफाइनाइट के बीच की संख्याओं को ले सकते हैं दोस्तों, बोलो हाँ ना। दोनों को अगर मिला दोगे तो माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक ही तो जा रहा है, बोलो हाँ या ना। ये बात। अब अगर यहां से मैं एक शब्द आपसे ये बोल दूं दोस्तों, एक शब्द अगर आपसे मैं ये बोल दूं, तो ये बताओ कि जैसे तो आपने देखा दोस्तों, जैसे इंटीजर तो आपने देखा, तो आप कहेंगे प्लस इनफाइनाइट, और ये कहां दोस्तों माइनस इनफाइनाइट तक। तो शब्दों को ध्यान से देखना जो मैं बोल बोलो, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, इसका मतलब कि इंटीजर दो से कटने वाले, दो से जो संख्याएं कट जाएं वही इंटीजर आपके क्या इवन नंबर होंगे नहीं होंगे ये बताओ। सम संख्या, सम संख्या किसे कहते हैं? जो दो से कट जाए। सम संख्या किसे कहते हैं? जो दो से कट जाए। अब विषम संख्या क्या होता है? जो दो से न कटे। यानी दोस्तों सम संख्या जो होती है, क्या सम संख्या टू के फॉर्म में होती कि नहीं होती ये बताओ। और विषम संख्या हो तो टू के प्लस माइनस, बोलो हाँ या ना। अगर ये हम बात करें टू के फॉर्म में होता है, यानी प्लस माइनस लगा सकते हैं आप, प्लस माइनस टू के फॉर्म में। तो अगर इतनी चीजें आपको समझ है दोस्तों, तो यहां से क्या मैं ये नहीं कह सकता हूं कि इंटीजर, जो इंटीजर दो से कट जाए वो सभी सम संख्याएं होती हैं, और जो इंटीजर दो से न कटे वो सभी विषम संख्याएं होती हैं। एक बार इसको आप देखिए और कोई डाउट हो तो बताइए। एक बार इसको दोस्तों देखिए और कोई डाउट हो बताइए, ठीक है। तो उम्मीद यहीं से आपको इवन नंबर और ऑड नंबर भी क्लियर हो गया होगा। इवन नंबर दोस्तों, इवन नंबर और इवन नंबर का मतलब क्या होता है दोस्तों? इवन का मतलब होता है सम संख्याएं। बोलो हाँ या ना। इवन का मतलब क्या होता है? सम संख्या। दोस्तों क्या कलर आपको दिख रहा है क्लियर? क्या कलर दिख रहा है? इवन नंबर का मतलब जो दो से कट जाए, ठीक है, यानी ऐसे इंटीजर जो डिविजिबल बाई टू, दो से कट जाए। अगर दो से डिविजिबल हो रहा है वो सभी क्या होते हैं दोस्तों? तो वो सभी आप बोल सकते हो कि इवन नंबर होता है। क्या हमारी बात समझ में आ रहा है आप लोगों को? ठीक है। अब दोस्तों एक चर्चा आपसे करने जा रहे हैं। अमूमन आपसे ये पूछा, कभी कभी आज तो याद है एग्जाम में तो शायद नहीं पूछा गया है, कि आप कहते हो जैसे हमने कहा दो, जैसे हमने कहा चार, जैसे हमने कहा छह, जैसे हमने कहा आठ, ये सभी क्या होते हैं? आप कहेंगे सम संख्या होती है। लेकिन क्या दोस्तों आपने कभी दिमाग लगाया कि आखिर जीरो क्या है? जीरो क्या है? यह क्या एक सम संख्या है? क्या यह सम संख्या है या क्या यह विषम संख्या? क्या कभी सोचा इस चीज पे कि जीरो सम संख्या या विषम संख्या? दोस्तों मैं बताऊं, जितनी मैंने ऑफलाइन क्लासेस लिया है डेमो क्लास में, कभी-कभी मैंने क्या किया है कि जीरो ऐसे पूछ दिया कि दोस्तों बताओ जीरो क्या है, सम है या विषम है, सम है या विषम है। अमूमन दोस्तों बहुत सारे बच्चे ये नहीं बता पाए हैं कि जीरो सम है या विषम है। और पता लगा बैच किसका है तो सीजीएल का बैच है, बैंकिंग का बैच है, एमटीएस का बैच है, एसआई का बैच है। सोच के देखिए, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। इसलिए दोस्तों एक चीज कही जाती है, बचपन की गलतियां जवानी में आपको भरना पड़ता है। अगर आप बचपन से चीजों को, बेसिक चीजों को लेके चले होते, कंसेप्ट अगर क्लियर होता, ये सब चीजें कभी गलत आपकी नहीं होती। आइए मेरे शब्दों मेरे शब्दों पे आप गौर करना, ध्यान से देखना जो बताने जा रहा हूं।
अगर मैं अगर मैं इवन, दोस्तों इवन को हम किससे कोट कर रहे हैं? ई से। मैं एक बार लिख भी दे रहा हूं, इवन को हम पूरा लिख दे रहे हैं एक बार, इवन और में अगर दोस्तों हम ऑड संख्या जोड़े तो हमें मिलेगा क्या? हम इसको दोस्तों अगर आपसे कहें कि इवन में ऑड जोड़ो तो दोस्तों आइए जोड़ के देख लेते हैं, जोड़ के देख लेते हैं। आप कहेंगे सर जी अगर इवन हमने चार ले लिया और ऑड हमने एक ले लिया, दोनों को जोड़ेंगे तो रिजल्ट हमको क्या मिल रहा है मेरे भाइयों? पांच। बोलो हाँ या ना। अगर इवन में हम ऑड जोड़ते हैं तो हमें रिजल्ट कितना मिलता है? पांच। और अगर हम इवन में से ऑड को हम घटा दें दोस्तों तो हमें क्या मिलेगा? तीन। इस लाइन को गौर से देखना दोस्तों, खूब प्यार से देखना इस लाइन को। अगर हम सम संख्या में विषम संख्या एक जोड़ते हैं तो हमें रिजल्ट क्या मिलता है? विषम। इसका मतलब दोस्तों आपको क्या मिल गया? इसका मतलब मेरे भाइयों आपको ये मिला, इवन में ऑड जोड़ते हैं तो हमको रिजल्ट क्या मिलता है? ऑड। या इवन में से अगर हम ऑड को घटाएंगे तो भी हमें क्या मिलेगा? ऑड। क्या इस लाइन को समझ में आ रही है आप लोगों को? ठीक है, इवन में अगर ऑड हम जोड़ेंगे तो ऑड मिलेगा, अगर इवन में से ऑड को हम घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा? ऑड। एक बार इसको देखिए दो सेकंड लिए दोस्तों, इस चीज को दो सेकंड लिए आप देखिए कि इवन में अगर ऑड जोड़ते हैं घटाते हैं तो दोस्तों हमको क्या मिलता है? हमको मिलता है ऑड। दूसरा लाइन देखिए, यदि दोस्तों आपके सामने मैं एक और एग्जांपल रख दूं, यदि मैं कहता हूं कि अच्छा बताओ इवन, इवन में यदि हम इवन को जोड़ दें, इवन को इवन में जोड़ दें, तो आइए देखते हैं हमें रिजल्ट क्या मिलता है दोस्तों। आइए देखते हैं हमें रिजल्ट क्या मिलता है। तो दोस्त ये बताओ आप लोग कि जैसे इवन हमने ले लिया मान लो चार, चार ही लें, जरूरी नहीं कि हम चार लें, कुछ भी जो इच्छा करे आप लीजिए। चार में अगर हमने दोस्तों दो जोड़ दिया तो हमें रिजल्ट कितना मिला? आप कहेंगे सर जी छह मिला। और अगर मैं चार में से दो को घटा दूं तो भी हमको रिजल्ट क्या मिलेगा? आप कहेंगे दो मिलेगा। यहां से आपने क्या सीखा कि यदि हम सम संख्या में सम संख्या जोड़ते हैं तो दोस्तों हमेशा हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो हमेशा मिलेगा एक सम संख्या। ये बात तो क्लियर हो गई आपको। और अगर सम में से सम घटाएंगे तो भी दोस्तों हमें क्या मिलेगा? आप कहेंगे सर जी हमें मिल जाएगा इवन ही मिलेगा। क्या ये लाइन क्लियर है? दो लाइन आपको ये दोनों चीज दोस्तों क्लियर है। अगर क्लियर है तो एक बार आप थंबनेल से अपने दिखाइए, अंगूठा दिखाइए कि हाँ सर समझ में आ गए, ठीक है। और हमारे चैनल और हमारे चैनल परीक्षा गुरु RBS Classes The परीक्षा गुरु को लगातार शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए अगर आपको मेरी पढ़ाई हुई चीजें समझ में आ रही हैं तो, ठीक है दोस्तों। तीसरा, अगर मैं आपसे ये कहता हूं दोस्तों, यदि मैं आपसे ये कहता हूं कि ऑड नंबर विषम, अगर हम विषम में विषम जोड़ दें दोस्तों क्या मिलता है? अगर हम विषम में विषम जोड़ते हैं तो क्या मिलता है? सोच के बताओ दोस्तों, यदि हम विषम में विषम जोड़ें तो हमको क्या मिलेगा? हमें नहीं पता। आइए हम देखते हैं। अगर हम तीन में एक जोड़ दें दोस्तों तो हमें रिजल्ट क्या मिला? आप कहेंगे सर जी चार। और यदि हम आपसे दोस्तों ये कह दें कि तीन।
सर जी, यानी जब दोस्तों हम इवन में जब ऑड और ऑड जोड़ते हैं तो हमको रिजल्ट क्या मिलता है, इवन मिलता है, यानी एक सम संख्या मिलती है। और ऑड में से अगर ऑड घटाएंगे भी तो भी हमको क्या मिलेगा, एक इवन संख्या मिलेगी। क्या हमारी बात से सहमत है दोस्तों? एक बार इसको घूरिए, घूरना समझते ना, किसी चीज को एकदम टकटकी नजर से लगा के देखना एकदम, ठीक है, और एकदम लगातार देखते दो सेकंड तीन सेकंड दोस्तों वो चीज आपके दिमाग पे सेट हो जाती है। ये सब चीज जल्दी किताबों में नहीं मिलती दोस्तों, हर किताब में नहीं मिलती, खोजना पड़ता है। लेकिन अगर इस पर क्वेश्चन पूछता है, मैं आपको कराऊंगा इस पर क्वेश्चन दोस्तों, हवा नहीं लगता कि कहना क्या चाह रहा है ये। क्लियर है? आइए एक बार इसको देखिए, एक बार इसको दोस्तों आप लोग देखिए। अब हम आपसे ये कहते हैं दोस्तों, ध्यान से देखना, जीरो की बात, यदि मैं चार ले लूं दोस्तों, ध्यान से देखना, अगर हम चार में जीरो जोड़ दें तो दोस्तों हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, चार। बात को समझना, और चार हमारा क्या है, यह एक सम संख्या है दोस्तों, सम संख्या है। सम हमारा दो ही कंडीशन में आता है, ध्यान से देखना, सम हमारा या तो दोनों इवन हो या तो दोनों ऑड हो, तभी हमको सम मिलेगा, बाकी किसी भी कंडीशन सम नहीं मिलता। तो दोस्तों ये बताओ, अगर हमने इस चार को, ध्यान से देखना, अगर हमने इस चार को दोस्तों, इस फोर को यदि हम एक इवन नंबर लेते हैं दोस्तों, और रिजल्ट भी हमारा, तो क्या यह इवन नहीं होगा मेरे भाइयों? बस ये बता दो, क्या ये इवन नहीं होगा? बोलो हाँ या ना, ठीक है, बोलो हाँ या ना। चीजें समझ में आ रही भाई, क्लियर है जी? तो इसका मतलब आपने क्या देखा दोस्तों, इसका मतलब आपने क्या देखा कि जीरो एक क्या होता है, सम संख्या। बात को समझना, जीरो एक क्या होता है, सम संख्या, ना कि एक विषम संख्या, याद रहेगा। इसको दोस्तों मैं बीसों प्रकार से सिद्ध कर सकता हूं, बीसों प्रकार से सिद्ध कर सकता हूं कि जीरो एक सम संख्या होती है। अगर ये चीज आपको नहीं दिमाग बैठ रहा दोस्तों, तो हम ये भी तो सोच सकते हैं ना, थोड़ा सा ध्यान देखिएगा। अगर हम एक नंबर लाइन की बात करें, अगर हम नंबर लाइन की बात करें दोस्तों, ये है नंबर लाइन, और नंबर लाइन हमारा जो होता है वो माइनस इनफाइनाइट से लेके दोस्तों ये प्लस इनफाइनाइट तक होता है। और ये हमने कहीं पॉइंट ले लिया जीरो, जीरो के इस साइड बढ़ रहे हैं तो ये होगा एक दो तीन चार, इस तरह से हम बढ़ते हुए आगे निकल जाते हैं। और जब इधर लेफ्ट राइट आते हैं तो ये हमारा क्या होता है दोस्तों, आप कहेंगे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, इस तरह से आप बढ़ते होंगे। यही माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट ही क्या होता है, इंटीजर्स होते हैं। अब मैंने क्या कहा, ऐसे इंटीजर जो दो से डिविजिबल होते हैं। बोलो हाँ या ना। अभी मैंने एक शब्द बोला है, ऐसे इंटीजर जो दो से डिविजिबल होते हैं वही तो सम संख्याएं होती हैं। तो दोस्तों अगर नंबर लाइन की आप बात करते हो तो नंबर लाइन का मतलब क्या है, जैसे हमने ये क्या है, आप कहेंगे सम संख्या है।
ये क्या है? सम संख्या है। तो दोस्तों ये भी क्या होगा? सम संख्या माने एक अल्टरनेट संख्या को छोड़कर सभी क्या हो रहे हैं? सम संख्याएं हो रही नहीं हो रही हैं? हाँ या ना? एक संख्या को छोड़कर अल्टरनेट अगर बात करो वो भी तो सम संख्या है। क्या यहां से प्रूव नहीं हो रहा जीरो एक सम संख्या है? बोलो हाँ या ना। क्या यहां से प्रूव नहीं हो रहा जीरो एक सम संख्या है? चलिए अगर दोस्तों क्लियर हो गया, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए या इसको उतार लीजिए, देन हम अगले कॉन्सेप्ट की तरफ लेके आपको चलते हैं। अगला कॉन्सेप्ट बहुत प्यारा दोस्तों, उतार लीजिए इसको। तो हम अगले कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं लेके। चलिए दोस्तों उतर गया, छाप लिया आप लोगों ने, छाप लिया आप लोगों ने। आइए अब हम बढ़ते हैं, एक बार इसको रिवीजन कर लीजिए, एक बार इसको और देख लीजिए कि इवन में ऑड जोड़े या घटाएं में क्या मिलेगा, इवन में जोड़े या घटाएं इवन क्या मिलेगा, इवन। ऑड में ऑड जोड़े या घटाएं क्या मिलेगा, इवन। क्लियर हो गया। चलिए अब हम अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं। अगला कॉन्सेप्ट हमारा दोस्तों है प्राइम नंबर। अगला कॉन्सेप्ट हम लेके चलते हैं प्राइम नंबर, प्राइम नंबर्स। इसको हिंदी, इसको हिंदी में लिख दे रहा हूं अभाज्य संख्या। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? अभाज्य संख्याएं। ठीक है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्या। दोस्तों गौर करना, अभाज्य संख्या क्या होती है ये बताइए, प्राइम नंबर क्या होता है ये बताइए कि व्हाट इज प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या क्या कहते हैं। माने दुनिया में जितनी संख्याएं होती दोस्तों वो अपने से तो कटती नहीं, बस ये बता दो, दुनिया में जितनी संख्याएं होती वो अपने यानी स्वयं से कटती नहीं कटती, बस हमें इसका जवाब दीजिए आप, बोलो हाँ या ना। दुनिया में जितनी संख्या होती है क्या वो स्वयं से कटती हैं? कटती है, बिल्कुल हाँ या ना। इसका मतलब हो गया only two factor. Prime number का मतलब होता है दोस्तों कि only two factor, only two factor. Two factor का मतलब क्या होगा दोस्तों? टू फैक्टर्स। और फैक्टर शब्द का मतलब हो गया गुणनखंड, और गुणनखंड दोस्तों लिमिटेड होता है। जैसे दो शब्द होते हैं, एक फैक्टर होता है, एक मल्टीपल। थोड़ा सा हम क्लियर कर दे रहे हैं दोस्तों। एक शब्द होता है फैक्टर, बात को समझना, एक होता है फैक्टर, और फैक्टर को हिंदी में क्या बोलते हैं? गुणनखंड। और फैक्टर को हिंदी में बोलते हैं गुणनखंड। दोस्तों फैक्टर, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा चार, कहता हूं अच्छा फैक्टर, और दूसरा एक शब्द होता है दोस्तों जिसको हम बोलते हैं मल्टीपल। दूसरा एक शब्द होता है जिसको हम बोलते हैं मल्टीपल। मल्टीपल को हिंदी में बोलते हैं अपवर्त। मल्टीपल को हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे भाइयों? अपवर्त बोलते हैं। दो शब्दों को गौर से देखना। यहां भी मैं एग्जाम्पल आपके सामने जो रखना चाहूंगा सेम एग्जाम्पल रखूंगा। यहां भी हमने कहा चार का बताइए, फिर बारह का बताइए, और फिर अगला एग्जाम्पल दोस्तों, नेक्स्ट एग्जाम्पल।
एग्जाम्पल कितना लिए हैं, सोलह का। ध्यान से देखना मेरे भाई। अगर मैं आपसे कहता हूं कि अच्छा बताओ चार का फैक्टर क्या होगा, तो आप कहेंगे फैक्टर का मतलब कि वे संख्याएं जो दी गई संख्या को पूरी तरह से डिविजिबल कर दे, वे संख्याएं जो दी गई संख्या को पूरी तरह से डिविजिबल कर दे। तो चार का आप कहेंगे सर जी एक होगा, दो होगा और चार होगा, हो जाएगा। अगर मैं बारह का फैक्टर कहूं तो आप आराम से बोलेंगे सर जी एक होगा, दो होगा, तीन होगा, छह होगा और बारह। क्लियर। सोलह का फैक्टर कितना होता है तो आप तुरंत बोलेंगे एक होगा, दो होगा, चार होगा, आठ होगा और सोलह। क्या ये बात क्लियर है दोस्तों आप लोगों को? बोलो है ना। फैक्टर का मतलब क्लियर है। अगर मैं कहता हूं अपवर्त, इसी चार का अपवर्त, तो अपवर्त का मतलब दोस्तों देशी भाषा में बोलते हैं पहाड़ा पढ़ना, टेबल पढ़ना, पहाड़ा पढ़ना है, टेबल पढ़ना। दोस्तों अगर चार का टेबल हम मल्टीपल बोलेंगे तो आप यही कहोगे फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा फोर फिफ्थ जा ट्वेंटी, है कि नहीं है? आप इस तरह से बढ़ते हुए चले जाओ, कहां तक चले जाओगे? अपने अपने घर तक, अनलिमिटेड तक, कभी खत्म नहीं होगा। अगर मैं बारह का बात करता हूं, ट्वेल्व का, ट्वेल्व का ट्वेल्व वन जा वन, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, इस तरह से आप आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे। सिक्सटीन का अगर कहें दोस्तों तो आप कहेंगे सोलह वन जा सोलह, सोलह टू जा सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, सिक्सटीन थ्री जा कितना होगा फोर्टी एट। कुछ लोग पहाड़ा तो याद ही नहीं होता, जीवन भर उनको याद नहीं होता। चलिए दोस्तों, what is difference between factor and multiple? कि फैक्टर यानी गुणनखंड और मल्टीपल में क्या अंतर होता है? दो लिमिटेड होता है, ये लिमिटेड होता है, माने इस लिमिट होता है, काउंटेबल होता है। इसको काउंट फैक्टर को काउंट कर सकते हैं कि किसी के कितने फैक्टर हैं। बट मल्टीपल के दोस्तों, मल्टीपल के जो होते हैं इनको आप काउंट नहीं कर सकते हो, मल्टीपल काउंट नहीं कर सकते हो, अनलिमिटेड होता है, जितना मन करे उतना गिनिए, आप भी गिनिए, आपके नाती पोते भी गिनेंगे तो भी खत्म नहीं होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इन दो शब्द को दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। मैं उम्मीद करूंगा कि ये दो दो हमने शब्द दिए हैं ये आपको सी की तरह साफ हो गए होंगे कि आप मल्टीपल इसमें क्या अंतर होता है। इसको उतार लीजिए दोस्तों, फिर हम अपने प्राइम नंबर पर आते हैं, आपको समझाने का प्रयास करते हैं। एक बार उतारिए इसको दोस्तों, उतारिए, देन हम आगे बढ़ते हैं। उतारिए इसको, प्राइम नंबर दोस्तों उतर गया। चलिए अब हम इसे, ठीक है, इसे हमने हटा दिया। अब मैंने चीज देखा दोस्तों, जब फैक्टर करते, ध्यान से देख, एक चीज गौर से देखना, जब करते बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, फैक्टर जब करते हैं किसी संख्या होती है दोस्तों वन, ध्यान देखना यहां भी क्या है, दुनिया में जितनी संख्याएं होती हैं हर संख्या का पहला फैक्टर वन होता है, और one called universal factor. One क्या होता है? वन दोस्तों जो हमारा होता है वो यूनिवर्सल फैक्टर होता है दोस्तों, यूनिवर्सल फैक्टर होता है। यह यूनिवर्सल फैक्टर कहलाता है दोस्तों, ध्यान रखना वन। अगर आपसे पूछा कि संख्या सबसे छोटा फैक्टर, तो आप कहेंगे वन। दुनिया में जितनी संख्या होती है उसका फैक्टर एक होना ही होना है। क्लियर है? आइए अब इसको हटा रहे हैं, चलिए आइए। अब हम आपसे डिस्कस कर रहे थे कि दोस्तों ये बता दो कि अच्छा प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। तो प्राइम नंबर्स का मतलब वो होता है दोस्तों, देखो एक क्लैरिफाई और कर दे रहे हैं आपको, ये ध्यान देना, एक शब्द और क्लियर कर दे रहे हैं, बहुत बेसिक चीज दोस्तों। जब भी कोई संख्या लेके आती है तो हर संख्या का एक फैक्टर एक होता नहीं, ये बता दो एक, आप कहेंगे बिल्कुल। दूसरा लाइन मैंने क्या बोला, दुनिया की जितनी संख्याएं होती हैं हर संख्या अपने से तो कटेगी कटेगी, हर संख्या अपने से कटेगी कटेगी। कुछ संख्याएं ऐसी होती हैं जो एक फैक्टर तो होगा, अपने से कटेंगे, ये तो दुनिया की हर संख्या का रिवाज है, लेकिन उनमें भी कुछ संख्याएं ऐसी होती हैं जो दो संख्याओं के अलावा भी संख्या कटती है। क्लियर है? आइए प्राइम नंबर क्या होता है दोस्तों, वो ध्यान दीजिए आप लोग। तो प्राइम नंबर होता है कि जिसके केवल दो ही फैक्टर, और दो फैक्टर का मतलब दोस्तों क्या हो जाएगा, दो फैक्टर के, यानी वह संख्या का फैक्टर या तो एक होगा और या तो वह सेल्फ होगा। दोस्तों बताना एक कलर आपको क्लियर है, कलर कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो अभाज्य संख्या किसे कहते हैं कि जिसके केवल दो ही फैक्टर हों, ओनली टू फैक्टर्स, एक वन होगा और एक स्वयं होगा, सेल्फ होगा, स्वयं होगा, और कोई भी फैक्टर दोस्तों नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, एग्जाम्पल जैसे, जैसे दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, तेरह के बाद क्या, तेरह के बाद सत्रह, उन्नीस, और बताओ उन्नीस बाद तेईस, तेईस बाद बताओ उनतीस, उनतीस के बाद इकतीस, इकतीस के बाद दोस्तों सैंतीस, सैंतीस के बाद इकतालीस, तैंतालीस, तैंतालीस, तिरालीस बाद सैंतालीस। बोलो कहीं छूटा तो नहीं, एक बार चेक करना आप लोग भी, एक बार चेक करना कहीं छूटा तो नहीं दोस्तों, एक बार चेक कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ध्यान से देखना दोस्तों, एक से लेके पचास तक, मैं भी लिखा भी दूंगा, परेशान नहीं होगा, मैं भी नोट भी करा दूंगा। एक से लेके पचास तक कुल कितने प्राइम नंबर होते हैं? तो पचास, सॉरी पंद्रह। कितने होते हैं? पंद्रह। आइए दोस्तों, ये मुझे बताना है, उसको नोट करते हुए चलना। सबसे पहला दोस्तों, सबसे पहला प्राइम नंबर क्या होता है? आप कहें ये क्या होता है? सबसे पहला prime number, first prime number. इसके साथ साथ दोस्तों यह इवन प्राइम भी होता है, ये ध्यान रखना दोस्तों, बात को समझना। यहां दो कॉन्सेप्ट बताएंगे तो दो चीज आपको समझाएंगे। प्राइम नंबर में जो पहला प्राइम होता है दोस्तों वो दो होता है। ये पूछा भी गया सवाल दोस्तों, पूछा भी गया है। पहला प्राइम क्या होता है? दो, यानी फर्स्ट प्राइम नंबर क्या होता है? आप कहेंगे दो। ये बात क्लियर है। दूसरा, यह इकलौता ऐसा प्राइम होता है जो कि सम संख्या, ध्यान से सुनना जो बोल रहा हूं, यह इकलौता ऐसा प्राइम नंबर है जो कि एक सम संख्या होती है। बाकी दुनिया के किसी भी प्राइम नंबर जाओगे सभी के सभी विषम नंबर होते हैं। क्लियर है? सिर्फ एक ही ऐसा प्राइम नंबर दो होता है जो कि एक सम संख्या होती है और पहला होता है। इसके अलावा दुनिया किसी भी प्राइम नंबर जाओगे दोस्तों, कहीं भी आगे बढ़ते हुए चले जाओगे, वो सभी के सभी क्या होते हैं? सभी विषम होते हैं। सेकंड लाइन दोस्तों जो बताने की चीज है, तीन, पांच और सात। दोस्तों गौर करना, ये इकलौता ऐसा पेयर है तीन, पांच, सात, जिनके बीच का अंतर दोस्तों क्या है? दो का अंतर। ध्यान से देखना दोस्तों, बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं। यह इकलौता ऐसा पेयर है तीन, पांच और सात का, जिनके बीच का गैप दोस्तों कितना होता है? तो दो होता है। ठीक है, जिनके बीच का गैप क्या होता है? दो होता है। ठीक है, दूसरा शब्द, दूसरा चीज देखना दोस्तों, ये क्लियर होगा। चलिए, अगर ये क्लियर दोस्तों तो हम आगे बढ़ते हैं। हटा, इसको हम हटा देते हैं दोस्तों। अब यहां से एक चीज और ध्यान देना आप लोग, जो काम की चीज है आपके, जो प्राइम नंबर होते हैं दोस्तों वो सिक्स के प्लस माइनस वन के फॉर्म में होते हैं। ध्यान से सुनना, प्राइम नंबर जो होता है वो सिक्स के प्लस माइनस वन के फॉर्म में होता है। होता है नहीं होता है? सिक्स के प्लस माइनस वन के फॉर्म में होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं दोस्तों, एक गाना है ना, अगर हम कहें और वो मुस्कुरा दे। देखिए यदि दोस्तों मैं के की वैल्यू सपोज करो हमने टू रख दिया, मान लेते हैं टू रख दिया, तो आप यही तो कहोगे सिक्स के यानी छह गुणे दो, छह दूनी बारह में हमने एक जोड़ दिया, हमको रिजल्ट कितना मिला? तेरह। और तेरह क्या होता है? एक प्राइम नंबर। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना मित्रों। अगर मैं के की वैल्यू दोस्तों, यदि मैंने के की वैल्यू आठ रख दिया, कितना रख दिया? आठ, के प्लस माइनस वन का मतलब होगा आप कहेंगे छह गुणे आठ और प्लस का वन, यानी रिजल्ट कितना मिला? उनचास। दोस्तों गौर से देखना, क्या तेरह एक प्राइम नंबर? बिल्कुल है तेरह एक प्राइम नंबर, लेकिन क्या उनचास एक प्राइम नंबर है? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, क्योंकि सात से भी तो कट रहा है ये, एक से कट रहा है, उनचास से, लेकिन सात से भी तो कट रहा है ना, प्राइम नंबर तो नहीं है ये। तो इसका मतलब दोस्तों आपने क्या देखा, मतलब आपने मुस्कुराते हुए कि जितने भी प्राइम नंबर होंगे वो सिक्स के प्लस माइनस वन के फॉर्म में तो होंगे, लेकिन जरूरी नहीं है कि जितने भी सिक्स के प्लस माइनस वन के फॉर्म में सभी के सभी प्राइम नंबर होंगे ही, ये कोई जरूरी नहीं होता है। ठीक है, एक बार इसको चेक करिए, एक बार इसको दोस्तों समझिए, देन हम आगे बढ़ते हैं। एक बार इसको समझिए, घूरिए और फिर हम आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। कुछ चीजें आपको हम नोट करवाएंगे दोस्तों, उसको नोट कर लीजिएगा आप लोग। कुछ चीजें आप लोग हम नोट कराएंगे, उसको आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, इसका मतलब क्या सोचिए, सीखे आपने, each prime number can be written in the form of six k plus minus one, but it is not necessary they are, it is not necessary they are prime number. For example k की वैल्यू हमने एट रखा, दिस इज आया फोर्टी नाइन, ये हमारा क्या है, प्राइम नंबर नहीं है। ठीक है, आइए दोस्तों ये चीजें क्लियर है आप लोगों की। चलिए अगर ये क्लियर है तो इनको हम हटाते हैं, कुछ और चीजों पे आपसे बात करते हैं, सब नोट करते चलना। ठीक है, हम यहां से हटा देंगे, ये ऑफलाइन की क्लासेस नहीं है, आप वीडियो को पॉज करके थोड़ा पीछे करके देखना कि हमने क्या बताया दोस्तों। क्लियर है? आइए अब अगला चीज है, दो तीन शब्द हमें आपको नोट कराने दोस्तों, वो गौर करिएगा। पहला, पहला एक से लेके पचास तक, एक से लेके पचास तक, ये एग्जाम में पूछा भी गया, ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा भी गया। एक से लेके सौ तक, एक से लेके दो सौ तक, एक से लेके तीन सौ तक, ठीक है, एक से लेके पचास तक, एक से लेके सौ तक, एक से लेके पचास तक, एक से लेके सौ तक, एक से लेके दो सौ तक, एक से लेके तीन सौ तक। और दोस्तों अगला लेते हैं, मान लो चलो एक से लेके हजार तक लेते हैं, बाकी अगर आपको सर्च करना हो तो आप नेट से सर्च कर लेना दोस्तों। अब ये ध्यान रखना, अगर मैं आपसे कहूं कि पचास तक कुल कितने प्राइम नंबर होते हैं दोस्तों, तो ये ध्यान रखना पंद्रह। इस शब्द को याद कर लेना, एग्जाम में पूछता है, याद कर लेना। एक से लेके सौ तक कितने होते हैं, आप कहेंगे पच्चीस होते हैं। ठीक है, देखते जाओ, एक से लेके पचास तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, पंद्रह। एक से लेके सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, पच्चीस। अगर एक से लेके दो सौ की बात करें कितने होते हैं, तो आप कहेंगे सर जी छियालीस। फिर से सुनो, एक से लेके पचास तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, पंद्रह। एक से लेके सौ तक कितने होते हैं, पच्चीस। एक से लेके दो सौ तक कितने होते हैं, छियालीस। और एक से लेके अगर हम बात करें कि तीन सौ तक दोस्तों ये कितने होते हैं, तो आप कहेंगे सर जी ये हमारे होते हैं टोटल बासठ।
एक से लेकर तीन सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं? बासठ। एक से लेकर एक हज़ार तक कितने प्राइम होते हैं दोस्तों? आप सीधा कहेंगे एक सौ अड़सठ, वन सिक्सटी एट। क्लियर हो गया दोस्तों? चलिए, इतनी चीजें आपको प्राइम नंबर में क्लियर है। एक कॉन्सेप्ट और बताना है, बस एक, इसको नोट करिए दोस्तों, एक कॉन्सेप्ट आपको हमें और सिखाना है, सिर्फ एक कॉन्सेप्ट और बताना है कि आखिर दोस्तों प्राइम नंबर को चेक कैसे करेंगे। सवाल ये है ना <clears throat> कि प्राइम नंबर को हम चेक कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल दोस्तों एक सौ तिहत्तर, ध्यान से सुनना एकदम, बी कंसंट्रेट होके। अगर मैं आपसे कहूं दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि तो क्या यह एक या नहीं है, एक सौ तिहत्तर क्या एक प्राइम नंबर है या नहीं है। अब यहां सिक्स के प्लस माइनस वन फॉर्म लगाओगे, जरूरी नहीं प्राइम आए, या आ भी सकता है और न भी आ सकता है। आइए तो एक, हम एक जिसका पूर्ण हम स्क्वायर रूट कर सकें और जो संख्या या तो इस संख्या के बराबर हो या इससे जस्ट अगली हो, या तो ये या जस्ट इससे आगे वाला हो। तो एक सौ तिहत्तर के बाद दोस्तों जो अगला एक संख्या होता है वो होता है एक सौ, अगर हम एक सौ उनहत्तर ले लें सपोज करिए, तो दोस्तों एक सौ उनहत्तर का स्क्वायर रूट कितना होता है? आप कहेंगे तेरह, यानी हम संख्या तेरह, लेकिन एक सौ उनहत्तर इनसे क्या है, छोटा है, तो एक सौ उनहत्तर हम नहीं लेंगे, हम इसको नहीं लेंगे। अगला संख्या क्या होता है दोस्तों, एक सौ चौरासी। और एक सौ चौरासी किसका होता है? आप कहेंगे चौदह का। ध्यान से सुनना, एक सौ चौरासी किसका होता है? चौदह का। यदि अगर कोई एन संख्या है तो उसमें हमें एक ऐसी संख्या जिसका पूर्ण वर्ग हम बना सके दोस्तों, तो हमने चौदह ले लिया, यानी एक सौ छियानवे होता है, चौदह का वर्ग कितना होता है? एक सौ छियानवे, तेरह का एक सौ उनहत्तर होता है, एक सौ उनहत्तर इनसे छोटा है लेकिन एक चौदह हमें लेना है इनसे। अब दोस्तों ये बताओ कि ये एक सौ तिहत्तर से बड़ा है। दोस्तों यहां भी एक शब्द गौर करना, सिंबल होता है ना बड़े और छोटे का, ये अक्सर कंफ्यूज करता है। मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, समझ जाओगे। एक एग्जांपल दूंगा, जीवन कभी नहीं भूलोगे। अगर मान लीजिए, अगर सपोज के दोस्तों ये आप हैं, ये आप हैं, और आपके सामने एक लोग यहाँ हैं, एक लोग यहाँ हैं, एक लोग यहाँ हैं, एक लोग यहाँ हैं, और सपोज करो ये हमारे कोई कलेक्टर साहब हैं या कोई और है, मान लो डीएम साहब हैं या जो भी हो, एक अच्छे। आइए मान लो आप ऐसे दोस्त हैं जो कुछ नहीं, खाली गुटखा खा के कहीं पड़े रहते हैं दिन भर, इनका कोई काम नहीं है। तो ये बताओ मेरे भाई, इनसे बात करोगे तो आपका मुंह किधर रहेगा ये बताओ। आप कहेंगे सीधा सीधा बोलोगे कि डीएम साहब की तरफ, क्यों? क्योंकि आपकी नजर में इनका वेटेज ज्यादा है। तो दोस्तों ये मुंह जिसके साइड में होता है वो हमेशा क्या होता है, बड़ा होता है दोस्तों, ये हमेशा लार्ज होता है। और जिसके साइड में पूंछ होता है दोस्तों वो हमेशा क्या होता है, स्मॉल होता है, यानी ये हमेशा क्या होता है, छोटा होता है। इस शब्द को याद रहेगा ना? चलिए अब आइए, अब हमने क्या कहा कि एक ऐसी संख्या लो जिसका पूर्ण वर्ग बनाया जा सके, वह संख्या इनके बराबर होनी चाहिए। हमारा संख्या मिला चौदह, इस चौदह कोटि जितने भी प्राइम नंबर है कौन कौन हो जाएंगे? दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पांच हो जाएगा, सात हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा और तेरह हो जाएगा। मिला है या ना? यानी हमने चौदह से छोटी कितनी प्राइम नंबर है? आप कहेंगे दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह और तेरह। और एक एक संख्या से बारी बारी से हम एक सौ तिहत्तर, तिहत्तर, क्या एक सौ तिहत्तर दोस्तों दो से कटेगा? आप कहेंगे बिल्कुल। क्या तीन से जाओ बस, क्या तीन से कटेगा? चेक करो जरा, क्या तीन से कटेगा? तीन चौक बात पंद्रह, दो नहीं कटेगा। पांच से कटेगा? कोई सवाल ही नहीं है। तीन से भी नहीं कटा, दो से भी नहीं कटा, सात से तीन कोई सवाल ही नहीं है। ग्यारह से ग्यारह का ग्यारह छह कोई सवाल ही नहीं है। तेरह से तेरह, अगर ये संख्या कट नहीं मतलब एक सौ तिहत्तर, this is the prime number. और अगर ये संख्या कट जाती, अगर ये संख्या इनमें से किसी भी एक संख्या से कट जाती तो ये प्राइम नंबर नहीं होती। क्लियर दोस्तों? चलिए इसको उतार लीजिए, इसको उतार लीजिए, ठीक है। प्राइम नंबर मुझे उम्मीद है दोस्तों क्लियर हो गया। इस पर अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं, मैं उसको भी आप लोगों को कराऊंगा, ठीक है। अभी एक लेक्चर और ले लूंगा तो आप लोगों का दोस्तों जो हमारा कंपोजिट नंबर है, ट्विन प्राइम है, है ना, इस तरह जो संख्याएं बची हैं, को प्राइम है और परफेक्ट नंबर है, ये सब चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी और देन हम क्वेश्चंस पे आएंगे दोस्तों, ठीक है। एक लेक्चर और लूंगा ताकि ये चीजें आपकी क्लियर हो जाएं, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए मैं यहां तक जो पढ़ाया दोस्तों, इसको गौर करिएगा, इसको गौर करिएगा, यहां तक आप चीजों को रिवीजन करके आना, ठीक है। और कोई भी अगर आपको डाउट लगे तो दोस्तों बिना संकोच के आप हमारे RBS Classes The परीक्षा गुरु के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर जाके कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और हमसे डायरेक्ट जुड़ने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं, जो कि आपको सब्सक्रिप्शन में दिया गया दोस्तों, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए हम यहीं विदा लेते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।